तो पानी की मार है, जनता लाचार है, पूछ रही है कहां सरकार है। गुजरात में बारिश से सबसे ज्यादा बुरा हाल है। आपको गुजरात के छोटा उदयपुर की तस्वीरें दिखा देते हैं। यहां नदी के किनारे पर बना हुआ ये मंदिर देखिए किस तरीके से तेज धार में बह गया। पानी का बहाव इतना तेज कि कटान शुरू हुआ और देखते ही देखते जमीन पर बना मंदिर पानी में बह गया। रफ्तार बहुत तेज थी नदी में पानी की, इसी वजह से किनारे पर तेज कटाव हुआ। नतीजा मंदिर बहता हुआ आप देख रहे हैं इन तस्वीरों में। तो पानी का बहाव इतना तेज था कि नीचे से ही वो मिट्टी को लगातार काटता जा रहा था और नीचे से मिट्टी के कटाव की वजह से ऊपर बना मंदिर पानी में बह गया। तो गुजरात के छोटा उदयपुर की ये तस्वीरें आपके सामने हैं। छोटा उदयपुर गुजरात का वो इलाका जहां पर इस बार जबरदस्त मानसून की मार पड़ रही है। इसी तरीके का हाल दक्षिण गुजरात के और जिलों में भी देखने के लिए मिल रहा है। जिस तरीके से वलसाड़ की तस्वीर सामने आ रही है, नवसारी का हाल हम आपको दिखा रहे हैं, भरूच की तस्वीरें भी हम आपको दिखा रहे हैं। गुजरात के कच्छ इलाके में भी इसी तरीके से बारिश की मार पड़ती हुई नजर आ रही है। फिलहाल ये जो तस्वीरें हैं वो गुजरात के छोटा उदयपुर की तस्वीरें हैं। यहां पानी का बहाव इतना तेज था कि उसने किनारे पर जमीन को काटना शुरू कर दिया और कटाव इतना ज्यादा हुआ कि किनारे पर बना मंदिर देखिए कैसे पानी में बह गया। किनारे पर यह मंदिर बना हुआ था, पानी का तेज बहाव, जमीन कटती चली गई और ऊपर बना मंदिर पानी में बह गया। छोटा उदयपुर गुजरात की ये तस्वीरें आपके सामने। अभी तक जो जान के नुकसान का आंकड़ा गुजरात से सामने आ रहा है, तिरसठ लोगों की गुजरात में अब तक मौत हो चुकी है। हजारों की तादाद में लोग जिनको सुरक्षित स्थान पर पहुंचाया जा रहा है। प्रशासन अलर्ट पर है, एन डी आर एफ की टीम्स को तैनात किया गया है और इस सब के बीच गुजरात में छोटा उदयपुर की ये तस्वीरें आपके सामने। अब गुजरात के राजकोट की तस्वीरें भी दिखा देते हैं। राजकोट भी पानी पानी। राजकोट में जहां तक नजर जा रही है हर तरफ सिर्फ और सिर्फ पानी भरा नजर आ रहा है। आप देखिए किस तरीके से घुटनों घुटनों पानी है। रिहायशी इलाकों की ये तस्वीरें आपके सामने हैं और मुश्किलें लोगों की इसलिए बढ़ती हुई नजर आ रही हैं क्योंकि बारिश थमने का नाम नहीं ले रही।
गुजरात के राजकोट और सौराष्ट्र में भारी बारिश बारिश जो है शुरू हुई है। यहाँ पे आ, दिख रहा है कि कई इलाकों है उसमें पानी भर गया है। ये दृश्य हम राजकोट के बता रहे हैं। ये सौराष्ट्र का आर्थिक पाटनगर है। वहाँ पे अब शाम से बारिश शुरू हुई है, अभी तक कई इलाकों में पानी भर गया, लोगों के घर में भी पानी घुस गया। यहाँ पे स्थानिक लोग हमारे साथ हैं, क्या परिस्थिति है?
यहाँ पे पाँच साल से हम बारिश का माहौल जो बनता है तो उसके अंदर इतना पानी भर जाता है कि हर एक घर के अंदर पानी अंदर जाता है और वहाँ से ड्रेनेज का पानी जो है बैक मारता है, तो घर के खाने पीने की चीज़ को भी समस्या होती है। अभी तक यहाँ सोसाइटी में अभी करीब मेरे ख्याल से दस बजे आज अभी तक किसी ने नाश्ता नहीं बनाया होगा घर पे, ये परिस्थिति है। और पाँच साल से हम कोई निकाल की व्यवस्था नहीं है।
पानी के निकाल की व्यवस्था नहीं है, कितने घरों में पानी घुस गया है? अभी
करीब करीब ये सौ पूरा सौ से सवा सौ मकान है यहाँ पे।
अभी तक राजकोट में आठ से नौ इंच जितनी बारिश हुई है। कई इलाकों है, कई घर है उसमें पानी घुस गया और सुबह से लोग यहाँ पे परेशान है और कई घरों में नाश्ता भी नहीं किया गया। ये अभी ये दृश्य राजकोट के जो जामनगर रोड की अलग अलग जो विस्तार है वहाँ के हम दृश्यों बता रहे हैं। अभी जो भारी बारिश के कारण जनजीवन प्रभावित है। कैमरामैन शुभ आशानी के साथ पराक्रम सिंह जडेजा, एबीपी न्यूज, राजकोट।
तो देख रहे हैं आप किस तरीके से गुजरात में इस वक्त आफत आसमान से बरस रही है, लोगों को परेशानी हो रही है। राजकोट से आपने ये रिपोर्ट देखी। गुजरात के बोटाद की तस्वीरें दिखाते हैं, यहां भी बारिश के बाद हालत बेहद खराब। ये तस्वीरें गुजरात के बोटाद की, और यहां भी देखिए आप किस तरीके से चारों तरफ पानी ही पानी, मंदिर पानी में डूबा हुआ नजर आ रहा है। बारिश इतनी ज्यादा हो रही है, पानी को निकासी का रास्ता नहीं मिल रहा और नतीजा ये जहां से भी जगह बना रहा है ये पानी, उस सब को अपनी चपेट में लेकर आगे बढ़ता जा रहा है। ये बोटाद की तस्वीरें हैं, देखिए यहां पर भी किस तरीके से रास्ते में जो भी आ रहा है पानी के, सब कुछ डूबा हुआ नजर आ रहा है। बीच में ये मंदिर आप देख रहे हैं, ये पानी में डूबा हुआ है। कुछ ग्रामीण इलाका ये नजर आ रहा है, सब कुछ पानी पानी।
बाबा बाबा,
Korea C city জানি না।
Korea city,
हाँ।
कोरिया सिटी कहाँ पे है?
शहर अंग्रेजी लगे हैं।
Korea city.
वो बहुत दूर है।
Korea city.
दुनिया भर में कुछ ग्लोब पड़े होते हैं।
Korea city कहाँ है?
प्रोफेसर साहब को पता होगा।
हो, ये छोटा वाला ग्लोब लगता है और पता नहीं, मेरी बेटी से जाके मिल लो, शायद उसे मालूम हो।
हाय, बाबा ने भेजा है। Come here.
Korea city.
Korea city नहीं, curiosity.
वो क्या?
Uh, That's what brought you here? जो तुम्हें यहाँ तक ले आया।
Curiosity.
एबीपी न्यूज़ आपको रखे आगे।